तो मैं बात कर रहा हूँ polygranite sheet या uv marble sheet भी जिन्हें बोला जाता है। क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कितना खर्चा उसको लगाने में आएगा, कहाँ से आप सस्ते में खरीद सकते हो, और भी काफ़ी चीज़ें इस वीडियो में बात करेंगे। सामने आप देख रहे हो दीवारों पे लगाई हुई है, अपने डोर्स पे लगा सकते हो, अपने वार्डरोब पे लगा सकते हो, टीवी यूनिट बना सकते हो। polygranite sheet आपको हमेशा एक लग्जरी लुक देगी। जो इटालियन मार्बल आता था, इटालियन टाइल आती थी, तो उसको अगर लगाने का खर्चा जो रहता था वो आपका लाखों में रहता था। मतलब ये उससे आधे में काम हो जाएगा और आधे से आधे में काम हो सकता है अगर इसको सही से लगाओगे आप। एक मतलब प्रॉपर अच्छी लुक, इटालियन लुक आपकी दीवारों को दे सकता है, आपके वार्डरोब्स को, हर जगह इसको यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है। advantages की बात अगर हम करते हैं तो बहुत अच्छी लुक देता है, एक शाइन देता है आपके घर में, मतलब एक शाइन रहेगी, आपका घर एकदम चमका चमका रहेगा। बस इसके कुछ डिसएडवांटेज क्या है, इसको आप बाहर यूज़ नहीं कर सकते, सिर्फ इंटीरियर के लिए यूज़ होता है। और शाइन रिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप घर पे इसको पूरी दीवारों पे लगा देते हो, चारों दीवारों पे लाइट ऑन करते हो तो रिफ्लेक्शन थोड़ी ज़्यादा इसकी रहती है। कॉस्ट जो नॉर्मल पीवीसी पैनल्स आते हैं, डब्ल्यूपीसी लोवर्स आते हैं, उनसे थोड़ी कॉस्ट ज़्यादा पड़ती है। लेकिन अगर इसको हम कंपेयर करते हैं इटालियन मार्बल और लुक से, क्योंकि इसका जो लुक दिया जाता है वो ग्रेनाइट और इटालियन मार्बल का लुक है, तो उसका उसके हिसाब से ये सस्ता है, मेरे नज़र में ये सस्ता है। बाकी अगर हम बात करते हैं इसको, आपको हमेशा जब इसको लगवाना है, एक चीज़ ध्यान रखना उसमें कि आपको स्मूथ सरफेस सरफेस पे लगवाना, अगर थोड़ा भी एंडुलेशन वगैरह होगा तो ये फूल जाती है, वहाँ ख़राब दिखती है। आपको सरफेस आपका बिल्कुल स्मूथ हो तो वहाँ आपको लगवाना है। और काफ़ी लोगों के कमेंट होते हैं, सर यहाँ प्लास्टर नहीं होता है, यहाँ प्लास्टर नहीं है, वहाँ लगवा सकते हैं? जी हाँ, वहाँ लगवा सकते हो, ले, लेकिन पीछे आपको क्या करना पड़ेगा, पीवीसी का बोर्ड आता है, वो छः एम एम का रहता है, वो लगा के उसके ऊपर इसको आप लगवा सकते हो बिना प्लास्टर की दीवार पे भी। और जहाँ प्लास्टर होगा वहाँ प्लास्टर स्मूथ करवा लेना और उसके ऊपर पॉसिबल हो एक कोट पुट्टी करवा लो, उसके ऊपर लगाओ, काफ़ी अच्छे से ये चिपकेगा। बाकी इसको काफ़ी कमेंट्स रहते हैं, फिर फ्लोरिंग पे लगवा सकते हैं, नहीं फ्लोरिंग पे नहीं लगवा सकते, क्योंकि थोड़े टाइम बाद अगर चलोगे इस पे तो इस पे स्क्रैचेस और इसका मतलब वो होगा कि इसका थोड़ा डलनेस आ जाती है। तो इसको हमेशा वर्टिकल सरफेस, दीवारें, टीवी यूनिट, वार्डरोब, आपके डोर्स, इन पे लगवा सकते हैं, किचन में लगवा सकते हो, वो कोई दिक्कत नहीं आती है। अगर हम इसका शीट प्राइस देखें, मतलब आपको पचपन से साठ रुपया, सॉरी पचपन से पंचानवे रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से शीट मिल जाती है। इसका आगे हम रेट एनालिसिस करने वाले हैं, पूरा लेबर और सब खर्चा निकालने वाले हैं। लो लगभग हमें फिक्सिंग कॉस्ट इसकी पड़ जाती है 120 से 180 रुपये पर स्क्वायर फीट। और लुक आप देख रहे हो यहाँ क्या किया गया, किचन का यूनिट है उस पर यूज़ किया गया है। हमने टीवी यूनिट में हर जगह इसको यूज़ किया। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। कहाँ से खरीदना है वो आगे मैं बताने वाला हूँ। polygranite sheet भी इसे बोला जाता है, uv marble sheet भी यही है। चार बाई आठ के साइज में ये आता है और मोस्टली डेढ़ एम एम से तीन एम एम में आपको मार्केट में मिल जाएगा। अभी मैं इसका थोड़ा रेट एनालिसिस करता हूँ और बाकी कॉस्ट भी उधर आपको काफ़ी चीज़ें उधर ही बता दूंगा। देखो मार्केट में शीट का जो प्राइस है किसी भी कंपनी का ले लोगे पचपन से पंचानवे रुपये पर स्क्वायर फीट, मतलब आठ बाई चार की शीट आती है, कुछ बत्तीस स्क्वायर फुट होता है। बत्तीस इंटू पचानवे करेंगे तो हमें मिल जाएगा कि हमारी शीट कितने की आती है, मतलब सोलह सत्रह सौ रुपये से स्टार्ट हो जाती है और फिर ये तीन हज़ार तक आपको मार्केट में मिलेगी। इसमें आ, आ, एक एम एम भी आता है, दो भी मिलता है, दो मोस्टली कम मिलता है, एक और तीन एम एम दो थिकनेस में आपको मिल जाएगा। एक एम एम लगभग आपको सोलह सत्रह सौ का पड़ जाएगा और तीन एम एम वाला तीन हज़ार तक आपको पड़ जाता है। ये हो गया मटेरियल की बात। फिक्सिंग कॉस्ट जिसमें मटेरियल और लेबर दोनों, तो कुछ 120 से 180 रुपये पर स्क्वायर फीट बन जाता है। 120 वो हो गया कि आप थिकनेस कम कर रहे हो, मटेरियल थोड़ा कम यूज़ कर रहे हो। 180 वो हो गया अच्छी क्वालिटी का आप तीन एम एम की शीट यूज़ कर रहे हो और उसमें मटेरियल भी अच्छा लगा रहे हो। क्लियर? तो शीट का जो प्राइस हमें पड़ा है, जो हमने शीट लगवाई वो आपने लॉबी में देखी लगी हुई, तीन हज़ार रुपये की हमें वो शीट पड़ी थी। तीन एम एम उसकी थिकनेस थी, काफ़ी अच्छी शीट थी, एक लग्जरी लुक उसका था और वो मोस्टली वही पैटर्न देखने को आपको मिलेगा, मतलब वाइट शीट रहती है और गोल्डन पैटर्न होते हैं टीवी यूनिट और आपकी वॉल पे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है वो। ठीक है, ये हो गया। वॉल साइज जो था हमारा, जिस दीवार पे हमने वो लगवाया था, दस बाई बारह की दीवार थी। आपकी कोई भी साइज हो, आपको पहले वो साइज लिख लेना है, जैसे दस बाई बारह है ना, तो उसको मल्टीप्लाई कर लेना, आपको स्क्वायर फीट में मिल जाएगा। एक सौ बीस स्क्वायर फीट की हमारी वो दीवार है। ठीक है, ये दीवार हमारी एक सौ बीस स्क्वायर फीट की हो गई। इस पे लगाने का देखो, एक शीट हमारी आती है चार बाई आठ की, तो उसका बत्तीस स्क्वायर फुट होता है। कितना? बत्तीस। तो एक दीवार पे हमें कितनी शीट्स लगेंगी वो निकलेगा, एक जो टोटल एरिया है हमारा दीवार का उसको डिवाइड कर देंगे बत्तीस से, मतलब एक शीट से, तो हमें मिल जाएगा 3.7 शीट हमारी लगने वाली है। तो 3.7 शीट मिलेंगी नहीं आपको, चार ही शीट आएंगी, कट पीस कोई देगा नहीं, तो चार शीट हमारी लगेंगी इस दीवार पे। इस तरीके से आप निकाल सकते हो आपकी दीवार पे कितनी शीट आने वाली है। फिर एक जो शीट थी हमारी तीन एम एम वाली, वो हमें दस बाई बारह की पड़ी थी। चार इंटू तीन हज़ार करेंगे, बारह हज़ार रुपये की शीट आ गई थी हमारी। मेन खर्चा किसका रहता है? हमारा जो शीट रहती है उसी का खर्चा रहता है, बाकी इतना ज़्यादा खर्चा नहीं रहता है। लेबर रेट भी ठीक ठीक मिल जाएगा, आप अपने एरिया में पता कर लेना कितना लेबर रेट है। हमारे यहाँ है बीस रुपये से पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लेते हैं। एक सौ बीस की दीवार है, बीस रुपये रेट ले रहा है लेबर वाला, लगाने का उसको मटेरियल हमारा रहेगा, तो चौबीस सौ रुपया एक दीवार पे लगाने का वो खर्चा ले जाता है। ज़्यादा भी लेते हैं, कई जगह तीस रुपये भी ले लेते हैं, तो आपको पता कर लेना।
फिर सिलिकॉन ग्लू हमने चिपकाया डायरेक्ट दीवार पे ग्लू लगा के, तो कुछ हमारा चार शीटों पे 500 का ग्लू लग गया था। कितना? 500 का ग्लू लग जाएगा। और प्रोफाइल हमारी कुछ लग गई थी उसमें। प्रोफाइल क्यों? एक शीट थी जो उसके बीच का जो गैप है वहाँ अगर आप गोल्डन या कुछ दूसरे कलर की प्रोफाइल डालते हो, जैसे आप स्क्रीन पे भी देख रहे हो, प्रोफाइल रहती है, पट्टी रहती है, टी पट्टी बोला जाता है, इनको लगाओगे एक अच्छी लुक देते हैं इनसे। तो ये हमने यूज़ की, कुछ 500 की हमारी वो शीट्स आई थी। टोटल हमारा पंद्रह हज़ार चार सौ रुपया उस दीवार को uv marble sheet या polygranite sheet लगाने का खर्चा आ गया था। तो अप्रॉक्स एक सौ अट्ठाईस रुपया पर स्क्वायर फीट बना था। आपकी कोई दस बाई दस की दीवार है तो पकड़ लेना बारह हजार आठ सौ रुपया आपको खर्चा आएगा। अगर आपकी पंद्रह बाई दस की है तो डेढ़ सौ इंटू एक सौ अट्ठाईस कर लेना, तो इस हिसाब से आप कैलकुलेशन कर सकते हो। बाकी आपको मैंने लमसम आइडिया दे दिया है कि इतने की शीट आपको मिलेगी, फिक्सिंग कॉस्ट। बाकी डिपेंड होता है आप क्वालिटी, ब्रांड और किस क्वालिटी का यूज़ कर रहे हो, तो उस पर डिपेंड होता है। एक अच्छी लग्जरी लुक देते हो अगर आप अपनी दीवार को टीवी यूनिट बनाते हो, मेरे ख्याल में टीवी यूनिट में अगर आप उसको यूज़ करते हो बहुत अच्छी लुक देती है। घर में कोई एक दीवार को देते हो बहुत अच्छी दिखती है। आप अपने वार्डरोब पे यूज़ कर सकते हो, अपने डोर्स पे लगा सकते हो, तो एक अच्छा लुक अगर आपको देना ये यूज़ कर सकते हो। बाहर में यूज़ करोगे तो इसकी डलनेस आ जाती है, शाइन चली जाती है। और एक चीज़ ध्यान रखना, जहां भी इसको लगाओगे वहां डायरेक्ट लाइट इस पर ना पड़े, इस तरीके से उसको लगाना। I hope आपको आपके सब आंसर मिल गए होंगे, नहीं मिले होंगे कमेंट करना, मैं उसके सब चीज़ों के आंसर आपको क्लियर कर दूंगा। अभी लेता हूं मैं अलविदा, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपको ये बाय करनी है तो नीचे जो बिजनेस बेंच एक आ, वेबसाइट है जो ये देती है, कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, आप वहां से भी ले सकते हो, दूसरी कंपनी से भी ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप डिटेल ले सकते हो, व्हाट्सएप भी कर सकते हो।